यीशु मसीह के सामर्थी नाम में आप सबका एक बार फिर से बहुत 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 स्वागत है। मैं हूँ आपका मित्र Ajit Horo. मित्र, मत देखिए श्रृंखला के तेरहवें एपिसोड में आपका हार्दिक स्वागत है। और जैसा बार बार हमने चर्चा की है कि मत देखिए से अर्थ दृष्टि और दृष्टिकोण दोनों का है। सिर्फ़ भौतिक रूप से देखने का नहीं, लेकिन मानसिक रूप से देखने का भी है। तो आइए आज के लघु मनन में चलें। आ, इन दिनों आपने नोट किया होगा कि मैं लगातार उत्पत्ति की पुस्तक से बोल रहा हूँ। आ, देखते हैं कि उत्पत्ति की पुस्तक से कितने मत देखिए निकलते हैं। मेरी इच्छा है कि सारी बाइबल को बारीकी से लघु मनन के द्वारा देखें। धीरे धीरे अगली पुस्तकों में भी चलेंगे यदि प्रभु ने अनुग्रह दिया ज़िंदगी दी। आज के मनन का पद आपके लिए जो मैंने चुना है, वो है उत्पत्ति उसका 28वां अध्याय और उसका बारहवां पद, और वहाँ वचन में इस प्रकार से लिखा है। सुनिए। तब उसने स्वप्न में क्या देखा कि एक सीढ़ी पृथ्वी पर खड़ी है और उसका सिरा स्वर्ग तक पहुँचा है और परमेश्वर के दूत उस पर से चढ़ते उतरते हैं। मित्र, आइए सबसे पहले इस पद की पृष्ठभूमि को जान लेते हैं। Let us have some idea about the backdrop और the background of this particular verse. यह उस समय की बात है जब याकूब अपने घर से भागा था। भागा ही कहेंगे क्योंकि उसका भाई एसाव याकूब से इसलिए शत्रुता रखता था क्योंकि पहले उसने उससे पहलौठे का अधिकार छीना और फिर धोखे से आशीष भी अपने पिता इसहाक से ले ली, जिसे बुढ़ापे के कारण ठीक से दिखाई नहीं देता था। घर में तनाव की स्थिति थी और एसाव के मन में याकूब के प्रति बहुत अधिक कड़वाहट थी और मेरे मित्र इस वजह से उसको घर छोड़ना पड़ा। वह मार्ग में अकेला चल रहा था। मैं याकूब के बारे में बात कर रहा हूँ। वह मार्ग में अकेला चल रहा था। भाई को धोखा देने के कारण उसका मन व्याकुल था। मित्र, आप जानते हैं कि याकूब का शाब्दिक अर्थ ही होता है धोखा देने वाला या अड़ंगा मारने वाला। उसने धोखा क्यों दिया था? सवाल ये उठता है। उसने धोखा इसलिए दिया था कि संपन्नता, अधिकार और संसार के वैभव को वो देख रहा था। वो अपनी विरासत को देख रहा था। मित्र, कदाचित ऐसे मौके और प्रलोभन किसी के जीवन में भी आ सकते हैं। जिस प्रकार याकूब के जीवन में आए कि याकूब ने संपन्नता और धन और दौलत और इन सारी बातों को देखा और तब उसने धोखा दिया, यह संभावना हम में से किसी के जीवन के अंदर भी आ सकती है।
संपन्नता और धन का लोभ किसी को भी धोखा देने के लिए किसी को भी प्रेरित कर सकता है। मित्र, याकूब ने उस धन, संपत्ति और विरासत को देखा और ना सिर्फ़ देखा, लेकिन उसे गलत तरीके से प्राप्त करने की कामना ही नहीं की, लेकिन लोभ से वैसा आचरण भी किया। मत देखिए और मत विचार कीजिए उन चीज़ों को जिन पर आपका अधिकार नहीं है। एक बार फिर से कहूँगा, मत देखिए और मत इवन विचार कीजिए उन चीज़ों का जिन पर आपका अधिकार नहीं है। पहला तीमुथियुस छह और उसके दस में वचन इस प्रकार से कहता है, क्योंकि रुपए का लोभ सब प्रकार की बुराइयों की जड़ है, जिसे प्राप्त करने का प्रयत्न करते हुए कितनों ने विश्वास से भटक कर अपने आप को नाना प्रकार के दुखों से छलनी बना लिया है। मित्र, आज हज़ारों जीवन इसी लोभ की समस्या के कारण बर्बाद और छलनी हो गए हैं। हम कहते हैं कि हम मूर्ति पूजा नहीं करते, लेकिन यदि लोभ हमारे जीवनों में है तो सुनिए बाइबल क्या कहती है। कुलुसियों तीन पाँच, उसमें वचन इस प्रकार से कहता है, इसीलिए अपने उन अंगों को मार डालो जो पृथ्वी पर हैं, अर्थात व्यभिचार, अशुद्धता, दुष्कामना, बुरी लालसा और लोभ, जो मूर्ति पूजा के बराबर है। तो मित्र, एक बात बिल्कुल स्पष्ट हो गई, यदि लालच भी जीवन में है तो यह मूर्ति पूजा के बराबर है। आइए आज के विषय में फिर से चलें। आ, हम याकूब के बारे में बातचीत कर रहे थे। हम्म? याकूब ने क्या किया जब वह बियावान में पहुँचा? वह निराश था, घर छोड़ना पड़ा था, थका हुआ था, अपराध बोध भी था, यानी गिल्ट भी उसके मन में था, और डर भी कि कहीं उसका भाई एसाव उसे मार ना डाले। आइए देखते हैं कि क्या किया उसने जिसके कारण उसे एक अद्भुत दर्शन मिला, जो आज का मनन पद है। What did he do? और आज का मनन पद एक बार फिर से मैं आपके लिए पढ़ दूँ, जो उत्पत्ति 28 और उसके 12 में है। तब उसने स्वप्न में क्या देखा कि एक सीढ़ी पृथ्वी पर खड़ी है और उसका सिरा स्वर्ग तक पहुँचा है, और परमेश्वर के दूत उस पर से चढ़ते उतरते हैं। This was the vision that he saw. तो आइए देखते हैं मित्र, उसने क्या किया जिसकी वजह से उसको यह दर्शन मिला। उत्पत्ति 28 और उसके 11-12 में लिखा है, और उसने किसी स्थान में पहुंचकर वहीं रात बिताने का विचार किया, क्योंकि सूर्य अस्त हो गया था, सो उसने उस स्थान के पत्थरों में से एक पत्थर लेकर, मैं रिपीट करूँगा, सो उसने उस स्थान के बहुत से पत्थरों में से एक पत्थर लेकर अपना तकिया बनाकर रखा और उसी स्थान में सो गया।
और जब वो सो गया तो प्रियो आगे वचन में लिखा है, तब उसने स्वप्न में देखा कि एक सीढ़ी पृथ्वी पर खड़ी है और उसका सिरा स्वर्ग तक पहुँचा है और परमेश्वर के दूत उस पर से चढ़ते उतरते हैं। मित्र, ये बहुत ही गंभीर पद है, ध्यान से सुनिए। यह पहला दर्शन है, this is the first vision. यह पहला दर्शन है जब स्वर्ग और पृथ्वी एक सीढ़ी से जुड़े हुए दिखे। When the earth and the heaven both were so connected by a ladder. सुनिएगा, क्या किया था उसने, याकूब ने क्या किया था? अभी अभी आपने इसको सुना, लेकिन मैं दोबारा रिपीट करता हूँ। What did he do जिसकी वजह से उसको यह दर्शन मिला? तो अभी अभी हमने सुना, लिखा है, सो उसने उस स्थान के बहुत से पत्थरों में से एक पत्थर चुनकर या लेकर अपना तकिया बनाकर रखा और उसी स्थान में सो गया। मित्र ध्यान दीजिए, क्या आपने ध्यान दिया वहाँ बहुत से पत्थर थे? किसी भी पत्थर को वो तकिया बना सकता था, लेकिन प्रभु का धन्यवाद हो कि उसने बहुत से पत्थरों के बीच में से एक पत्थर चुना और उस पर तकिया किया। अब चाहता हूँ थोड़ा ध्यान और दें। उर्दू भाषा में यदि आप देखेंगे तो उर्दू भाषा में तकिया करने का मतलब होता है निर्भर करना। जैसे मैं किसी के लिए कहूँगा मैं उसकी बातों पर तकिया करता हूँ, यानी whatever he says I depend on him, उसका मतलब यह होता है। तकिया करना मतलब निर्भर करना भी होता है। मेरे मित्र, परमेश्वर का धन्यवाद हो कि उसने यानी परमेश्वर ने याकूब के टूटे दिल और पश्चाताप से भरे हृदय को देखा और उसकी अगुवाई की कि वहाँ पड़े बहुत से पत्थरों में से वो किस पत्थर पर तकिया करे जिससे उसे ऐसा दर्शन दिखाई दे जहाँ स्वर्ग और पृथ्वी आपस में एक सीढ़ी के द्वारा जुड़े हुए दिखाई दें। What was that stone? क्या था वो पत्थर? यीशु ने स्वयं अपने बारे में कहा, वही वह पत्थर है। प्रेरितों के काम चार और उसके ग्यारह में इस प्रकार से लिखा है, यह वही पत्थर है जिसे तुम राजमिस्त्रियों ने तुच्छ जाना और वह कोने के सिरे का पत्थर हो गया। मेरे मित्रों, ये वही पत्थर है, ये वही चट्टान है जो इसराइलियों की बियावान की यात्रा में भी उनके साथ साथ उनके साथ साथ लगातार चलती थी। मेरे मित्र, यहाँ आपने देखा, we have seen here that the heaven and the earth both are connected. अब प्रभु यीशु मसीह ने कहा, बिना मेरे कोई पिता तक पहुँच नहीं सकता। Here we see a ladder. यहाँ पर हम एक सीढ़ी देखते हैं। सिर्फ यीशु है जिसके कारण स्वर्ग और पृथ्वी आपस में जुड़ते हैं। वही वह जीवित पत्थर है और सीढ़ी भी जिसके द्वारा पिता तक पहुँचा जा सकता है। अंत करूँगा। भटक रहे हैं, सहारा खोज रहे हैं मित्र, क्या थक गए हैं?
सोच रहे हैं कि कहाँ सिर टिकाऊं जिससे राहत मिले? सुनिएगा, दुनिया में एक से एक कीमती पत्थर हैं, बड़े खूबसूरत हैं, बड़े बहुमूल्य हैं। आँखें वहाँ पर अक्सर चली जाती हैं, बड़े बड़े कीमती पत्थर हैं, बड़े खूबसूरत हैं, लेकिन आज के दिन कहना चाहता हूँ, मत देखिए उधर, उधर ध्यान मत दीजिए, मत देखिए उन कीमती पत्थरों को। लेकिन एक और पत्थर है जिसके बारे में यशायाह तिरपन में कहा गया है, उसका यानी यीशु का, यानी उस जीवित पत्थर का रूप यहाँ तक बिगड़ा हुआ था कि लोगों ने उसे देखना तक नहीं चाहा। आइए और कुछ मत देखिए, सिर्फ उस जीवते पत्थर पर, सिर्फ उस जीवते पत्थर पर तकिया कीजिए, आपके जीवन का दर्शन बदल जाएगा। हालेलुया और आमीन। आइए प्रार्थना करते हैं। मेरे प्यारे खुदाबंद, आपके सामर्थी नाम पर इस समय अपने एक एक श्रोता मित्र को मैं आपके सामर्थी हाथों में सौंप देता हूँ। अ, खुदाबंद, आज हमने व्याकुल, अपराध बोध से टूटे हुए, भयभीत याकूब के बारे में सुना। अकेला था, बियावान में था, जंगल में था, he was just alone. और उस जंगल के अंदर प्यारे खुदाबंद जब सूरज ढलने लगा, सूरज ढलना आशाओं का ढलना भी दिखाता है, अंधकार का छा जाना भी दिखाता है। जब अंधकार छा गया, जब उसे कुछ दिखाई नहीं देने लगा, तो लिखा है वहीं बहुत सारे पत्थर थे और उनमें से एक पत्थर पर उसने तकिया किया, जिसके द्वारा उसने वो दर्शन देखा जो अद्भुत दर्शन है। और यदि आपके वचन को देखें तो ये पहला दर्शन है जहाँ स्वर्ग और पृथ्वी दोनों कनेक्टेड दिखाई पड़ते हैं। तो खुदाबंद, आज के दिन प्रार्थना करता हूँ अपने इन सभी श्रोता मित्रों के लिए। शायद थक गए हैं जीवन में, शायद बहुतों के जीवन में अंधकार भी होगा, मे बी अंधकार भी होगा, निराश होंगे, कोई ना कोई ग्लानि, कोई ना कोई गिल्ट, कोई ना कोई अपराध बोध भी हम में से हर एक के अंदर हो सकता है। बीमारियों का अंधकार हो सकता है। लेकिन खुदाबंद, आज हमने सुना बहुत सारे पत्थरों में से एक पत्थर, दुनिया में बहुत सारे कीमती पत्थर, बहुत सारे खूबसूरत पत्थर, बहुत सारी चीजें जो ग्लिट, जो कि ग्लिटर करती हैं, लेकिन धन्यवाद करता हूँ कि वो गोल्ड नहीं है। खुदाबंद, आपका धन्यवाद करता हूँ। बहुत पत्थरों के बीच में एक पत्थर है जो वो पत्थर है जिसको राजमिस्त्रियों ने निकम्मा जाना, दुनिया ने जिसको निकम्मा जाना, लेकिन वही कोने के सिरे का पत्थर हो गया। आज के दिन प्रार्थना करता हूँ एक एक मेरे श्रोता मित्र को बहुतायत के साथ आशीष दीजिए। Let the heavens right now be opened in your wonderful name. And I claim that wonderful Father, let right now the streams of the healing, the streams of the confidence, the streams of the new hope Literally come down and touch each one of them in your wonderful name. धन्यवाद करता हूँ, हर एक को आशीष दीजिए। धन्यवाद करता हूँ प्रार्थना को सुनने के लिए। आदर महिमा सब कुछ आपको देता हूँ। उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह के नाम पर मांगता हूँ, दया से सुने और ग्रहण करें। आमीन और फिर से आमीन।